नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चेयंपर बहुत-बहुत सवागत है दोस्तों आज के इस वीलियो के माददम से मैं आपको एक ऐसा घरोलू नुस्का बताने जा रहा हूं जो है नुस्का आपके चेरे के दाग दब्बे काले निसानों को हटा कर आपके चेरे को काफी गोरा चमकदार और सुन्दर बनाएगा अगर आपके चेर पर काफी सारे काले दाग दब्बे हो गए है या आपके तुचा ओली है तो यह नुस्का आपके लिए बहुती फाइदमन नुस्का है आप इस नुस्के को जरूल द्यान से देखिया तो चली दोस्तो जानते हैं क्या है यह नुस्का सबसे पहले हम बाग करेंगे दुस्तो डब सावन के बारे में डब सावन तुचा के लिए बहुती लापकारी होता है डब सावन विजिस कर औली इसके जानी के तेले तोचा के लिए फायदा मन folता है जदी आपकी तुचा ओली है या आपके चेर पर काले दाग दब्बे या काली च्छाया है तो आपको जरूर डब सावन का इस्तमाल करना चाहिए डब सावन में ऐसे गुन होते हैं जो तुचा के बीतर जाकर तुचा को साफ करता है और किटानों को बहार निकालता है डब सावन में अलफा और बीटा हैड्रोक्सीड होते हैं जो तुचा के बीतर जाकर हानी कारक किटानों को भान निकालने मदद करते हैं इसके अलावा डब तुचा पर मौजूद छिद्रों की सफ़ाई करता है जिससे मौासे और फुंसी से राहत मिलती है यह सावन चेरे की तुचा पर मौजूद अत्रिक तेल को भी साफ करता है जिससे तुचा साफ रहती है सूगी तुचा कई समस्याओं का घर होता है इससे तुचा पर सफेद दाग पढ़ जाते हैं और तुचा देखने में अच्छी नहीं लगती है इस समस्या का समाधन डब सावन बड़े आ जाली या ओली पढ़ियाती है तो यह सावन काफी यादा फाइदे मन्न होता है दोस्तों आपको दिन में कम सेकम दो बार डब सावन से अपने चेहरे को धोना होगा लेकिं यहाँ पर आपको डब सावन में ऐसी दो छीये मिलाकर मैं आप बताऊंगा जिससे आपको डब काउंची दो छीये मिलानी है सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे डब सावन को आपको बारिक इसका पाउडर बनाना है तो आप क्या करें आप जो कद्दू कस करने वाली ले और उससे आप डब सावन को बारिक पाउडर बना ले आपका बारिक पाउडर बनके जो है त्य के से दोस्तों आप देख रहे हैं बारिक पाउडर हमारा ये बनके तेयार है फिर दोस्तों अब आपको एक खाली कटूरी लेनी है दोस्तो इस खाली कट्रूई में आपको आदा कटा हुए टमाटर का रस लेना हुआ तो आप आदा कटा हुए टमाटर लें और इसका रस जो है इसमें निचोड लें टमाटर के रसमा दोस्तों ऐसे गुन पायाते हैं जो हमारे तुचा पर काले दाग दब्बे और हमारे तुचा पर होने वाले इंपल्स को दूर करते हैं टमाटर हमारे चेहरे के लिए बहुती फाले मन्द होता है टमाटर का रस लेकर दोस्तो अब आपको इसमें एक चम्मच डब साउंड का पाउडर एड़ करना हुगा फिर दोस्तो अब इसके वाद आपको आखरी चीज़ों लेनी है वो दोस्तो कच्चा दूद मतलब की रॉ मिल्क आपको इया पर लेनी है दोस्तो और इसमें आपको एक चम्मच कच्चे दूद का एड़ करना है अ कच्चा दूद हमारे छेफ्रे के लिए काफ़ी फायद मन दोता है काफ़ी कच्चे दूद से थिक और यह रोग कंफ़ा को नमी देता है contenido। इसमारी तो कफ़ी ılmış और और मुलाइम मनती है तो आपको इन तीनों चीयों को अच्छा से मिक्स कर लेना है इस तरीके से दोस्तों यह आपका मिक्स हो चुका है अब इस चैरे को दोने का जो तरीका दोस्तों वही है आप जो इसे अपनी हतेलियों पर ले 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 इस तरीके से और दोनों होतेलियों को रगड़ कर आप इसे अपने चेरे पर मसाज की तरह गोल-गोल घुमाएं और अपने चेरे पर कम सकम एक मिनट तक इसे रगड़ते रहें फिर दोस्तो एक मिनट बाद आप अपने चेरे को सादा पानी से दोखा साफ कर लें और अपने चेरे को टावल से सुखा लें दोस्तो इस उपाय को आप दिन में दो बार करें इससे आपके चेरे के जितने भी काले दाग दब्बें काले निसान है जुरियां पड़ गई हैं सारी दूर हैंगे और आपका चेरे काफी गोरा चमकदार और सुन्दार दिखने लेगा तो दोस्तो यह था हमारा आज का वीड आपगा ञाभ आपका ओएाइग निया पहाँ दोस्तो दोस्तो ज concentrate. झाल झाल